अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं Audio Visual Books। NamumkinSeMumkinKaSafar। किताब का नाम तहरीर करदा AbdulAzizCh साहब की। Saima Saleem की कामयाबी की दास्तान के साथ आज का कामयाबी का सफ़र हम शुरू करते हैं। उस बहादुर नाबीना लड़की के अज़्म और हौसले की दास्तान जो पाकिस्तान की पहली CSS Officer बनकर दुनिया भर के अफराद के लिए रोल मॉडल बनी। दुनिया में कुछ लोग ऐसा बुलंद हौसला और मजबूत अज़्म रखते हैं कि उन्हें हर नामुमकिन चीज़ मुमकिन नज़र आती है। उनका यकीन इतना पुख्ता, इतना बुलंद और पुख्ता होता है कि उनकी वजह से हुकूमतों को अपने कानून बदलने पड़ते हैं। फिर जब वो हर नामुमकिन को मुमकिन करके दिखा देते हैं, तब मायूस करने वाले लोग उन्हें रश्क भरी निगाहों से देखते हैं। कुछ ऐसी ही कहानी इस मुल्क की बेटी Saima Saleem की है। इससे पहले कि वो दुनिया के रंग देखती, उसकी खूबसूरती और रोशनियों में खो जाती, उसकी आंखों की रोशनी चली गई। अभी उसकी कदम ज़मीन पर लगना भी शुरू नहीं हुए थे कि उसकी ज़िंदगी में अंधेरे छा गए। वालिदैन पढ़े लिखे समझदार थे, बेटी की बेचैनी और बेबसी देखकर तड़प जाते, लेकिन उन्होंने अपने दिल में मायूसी और बेबसी बसाने के बजाय ये अहद किया कि वो अपनी बेटी को ज़िंदगी में कोई कमी नहीं आने देंगे और उसकी ज़िंदगी को कामयाब ज़िंदगी बनाएंगे। लिहाजा जब उसकी तालीम का दौर शुरू हुआ तो वालिदैन ने भरपूर वक्त दिया। वालिद इसके हर सबक की कैसेट रिकॉर्ड करके रख जाते, जिसे वो स्कूल से आकर सुनती और याद करती। और इस तरह वो बचपन ही से स्कूल में अच्छी पोजीशन की हामिल रही और उन्होंने अनथक मेहनत, ख़ुद एतमादी के बायस ना सिर्फ ग्रेजुएशन बल्कि मास्टर्स में भी गोल्ड मेडल हासिल किया। उनकी ख्वाहिश से, उनकी शुरू से ख्वाहिश थी कि वो CSS करके फ़ॉरेन सर्विसेज में जाएं और अपने मुल्क का नाम रोशन करें, लेकिन उस वक्त नाबीना अफराद CSS में शामिल नहीं हो सकते थे। उन्होंने दरख्वास्त की कि उनका इम्तिहान कंप्यूटर पर लिया जाए, लेकिन उन्हें साफ इनकार कर दिया गया। लेकिन वो हार मानने को तैयार नहीं थी। उन्होंने अपनी कोशिश जारी रखी और बिल आखिर सदर पाकिस्तान ने पब्लिक सर्विस कमीशन को हदायत जारी की कि वो नाबीना अफराद का इम्तिहान कंप्यूटर के ज़रिए लेने का आगाज़ करें। ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी थी। उनकी ज़हानत और कोशिशों के पेश नज़र पहली दफ़ा पाकिस्तान में ब्रेल के ज़रिए CSS इम्तिहान का आगाज़ हुआ। उनका जब रिज़ल्ट आया तो देखने वाले हैरान रह गए कि उन्होंने पूरे पाकिस्तान में ख़वातीन में पहली और मजमूई तौर पर छठी पोजीशन हासिल की थी। लेकिन मुश्किलें अभी ख़त्म नहीं हुई थी। फेडरल पब्लिक सर्विस ने फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने नाबीना होने के बायस उन्हें फ़क़त चार शोबों अकाउंट्स, कॉमर्स, इंफॉर्मेशन और पोस्टल में ज्वाइन करने की मंजूरी दी, जबकि उनका ख्वाब वज़ारत ख़ारजा का था।
वो अपना ख्वाब टूटता नहीं देख सकती थी, लिहाजा दोबारा डट गई। वज़ीर आला पंजाब ने उन्हें अपने मुआविन ख़ुसूसी बनने की पेशिश पेशकश की, जिससे जिसको उन्होंने कबूल करने से माज़रत कर ली और फिर मुसलसल मेहनत और कोशिश के बाद बिल-आखिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपनी ख़ुसूसी हदायत जारी करते हुए उन्हें वज़ारत ख़ारजा में ज्वाइन करने की इजाज़त दे दी, जो कि बिलाशुबा उनकी दिन रात की सख्त मेहनत का समर साबित हुई। अपनी काबिलियत का लोहा मनवाते हुए वह सी एस एस की तमाम फ़ॉरेन ट्रेनिंग में भी वो टॉप कर गई और इस कामयाबी पर फ़ॉरेन सर्विसेज अकेडमी की जानिब से भी उन्हें गोल्ड मेडल दिया गया। अपनी काबिलियत की बिना पर उन्होंने अमेरिकन यूनिवर्सिटी का स्कॉलरशिप हासिल किया और ह्यूमन राइट्स में एम फिल की डिग्री हासिल की। Saima Saleem 2009 से जिनेवा अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मिशन पर काम कर रही हैं। Saima Saleem बचपन से बिल्कुल नाबीना हैं और उनको पाकिस्तान का हेलन केलर कहा जाता है। वो नाबीना अफराद के लिए उम्मीद की एक किरण की हैसियत रखती हैं। साइमा इस वक्त आलमी इंसानी हकूक़ पर काम कर रही हैं। वो एक ऐसी अजीम लड़की है जो अपनी अनथक मेहनत और नुमायाँ कामयाबियों से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही है। Saima Saleem ना सिर्फ हमारे बल्कि हमारी आने वाली नस्लों के लिए एक मिसाल हैं। वो पाकिस्तान में मुख्तलिफ मौजूद लाखों ख़ुसूसी अफराद के लिए भी रोल मॉडल का हैस, की हैसियत रखती हैं। उनका कहना है, अगर आपकी लगन सच्ची है तो कोई भी मुश्किल आपको मंजिल से दूर नहीं रख सकती। जब इंसान को किसी भी माजूरी का रोग लग जाता है तो कुदरत उसके अंदर मख्फी हिस्सियात को जगा देती है, जो उसकी महरूमी का मुदावा बन जाता है। साइमा की कामयाबी में उनकी फैमिली में ने भरपूर किरदार अदा किया। उनके वालिद ने अपनी बेटी की तालीम के लिए सैकड़ों कैसेट्स रिकॉर्ड की, जिन्हें सुन सुनकर वो सीखती रही और इस तरह अपनी तालीम में निखार लाने में कामयाब हुई। पाकिस्तान में Saima Saleem के कामयाब किरदार को देखते हुए हम कह सकते हैं कि हमारी कामयाबी का दारोमदार हमारे अंदर मौजूद सोच के मेयार पर होता है। जितने बुलंद हौसले हमारे अंदर होते हैं, उतनी बड़ी कामयाबी हमारी मुंतज़िर होती है। पाकिस्तान में जहां नॉर्मल और काबिल काबिल तरीन लोग अक्सर सी एस एस में नाकाम रहते हैं, जैसा कि इस दफ़ा 2016 में तहरीरी इम्तिहान में कामयाबी की शरह सिर्फ दो फ़ीसद रही और ऐसे इम्तिहान में एक नाबीना लड़की का ना सिर्फ कामयाब हो जाना बल्कि पोजीशन हासिल कर लेना यकीनन किसी मुआजिज़े से कम नहीं। अब भी मेरे वतन में बेशुमार साइमा जैसी बेटियां मौजूद हैं जिन्हें ज़रा सी उम्मीद दरकार है। थोड़ी सी तवज्जो और रहनुमाई उनकी भी ज़िंदगी बदल सकती है। वो भी इस वतन का नाम रोशन कर सकती हैं। आप इन बच्चियों पर एतमाद करके देखें, ये कभी आपको मायूस नहीं करेंगी। मेरे वतन के लाखों नौजवान सी एस एस जैसे इम्तिहान को पास करना नामुमकिन समझते हैं। उन सबको ये कहानी पैगाम देती है कि मुमकिन और नामुमकिन सिर्फ हमारे अंदर की बातें हैं। आपके पास सब कुछ है, लेकिन यकीन नहीं है कि आप नाकाम हो जाएंगे।
आपके पास आंखें तक नहीं, हर तरफ अंधेरे हैं, लेकिन आपके अंदर यकीन की रोशनी मौजूद है तो फिर सब कुछ मुमकिन है। कामयाबी आपकी है। लिहाजा किसी भी इम्तिहान में कामयाबी के लिए अपने अंदर के यकीन को मजबूत कीजिए। मेरा आपसे वादा है कि कामयाबी आपके कदमों में होगी। लिहाजा अपने अंदर हौसला और यकीन बढ़ाइए, अमली कदम उठाइए। आपके ख्वाब, आपकी कामयाबी आपकी मुंतज़िर है। Saima Saleem की कहानी ने मुझे ये सबक दिया कि आपके अंदर की रोशनी दुनिया की हर रोशनी से अहम और ख़ूबसूरत है। सुनने के लिए शुक्रिया। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो से आप मुस्तफ़ीद हो सकें। शुक्रिया।